2001 में काल्पनिक निर्मल प्रदेश में दीपक, एक किसान, अपनी नई दुल्हन फूल कुमारी के साथ अपने गांव वापस जा रहा है। वे कई अन्य नवविवाहित जोड़ों के साथ एक भीड़ भरी यात्री ट्रेन में चढ़ जाते हैं। सभी दुल्हनें एक ही रंग की दुल्हन की पोशाक पहनती हैं और उनके चेहरे पूरी तरह से घूंघट से ढके होते हैं, जैसा कि परंपरा है। दीपक को झपकी आ गई और वह रात में जाग गया और उसे एहसास हुआ कि वह अपने गंतव्य पर आ गया है। जाने की जल्दी से अंधेरे और भ्रम में वह गलत दुल्हन के साथ उतर जाता है और फूल दूसरे दूल्हे प्रदीप के साथ ट्रेन में रह जाती है। जोड़े का उसके परिवार द्वारा स्वागत किया जाता है, लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि यह गलत है तो वे चौंक जाते हैं। दुल्हन वह उन्हें झूठा नाम पुष्पा बताती है और झूठ बोलती है कि वह कहाँ से है। इस बीच एक अलग स्टेशन पर फूल को गड़बड़ी का एहसास होता है, लेकिन दीपक के गांव का नाम नहीं पता होने के कारण स्टेशन मास्टर उसकी मदद करने में असमर्थ है। वह अपने परिवार को शर्मिंदा न करते हुए घर वापस जाने से भी इनकार कर देती है। दीपक के आने की स्थिति में वह स्टेशन पर रुकने का फैसला करती है और उसकी मदद मंजू माई करती है, जो प्लेटफॉर्म पर चाय की दुकान चलाती है। दीपक फूल की तलाश में परेशान होकर एसआई श्याम मनोहर के पास रिपोर्ट दर्ज कराता है। मनोहर ने अनुमान लगाया कि पुष्पा चोर हो सकती है। वह उसका पीछा करता है और उसे आभूषण बेचते, मोबाइल फोन का उपयोग करते और बस टिकट खरीदते हुए देखता है। पुष्पा की दीपक के परिवार से दोस्ती हो गई। इस बीच फूल चाय की दुकान पर काम करती है, मंजू माई की मदद करती है, कलाकंद बनाती है और स्वतंत्र होना सीखती है। यह सोचकर कि पुष्पा चोरों के गिरोह से है, मनोहर उसे गिरफ्तार कर लेता है जब उसे पता चलता है कि उसका असली नाम जया है। जया ने खुलासा किया कि वह देहरादून में जैविक खेती पर एक कोर्स करना चाहती थी, लेकिन उसके परिवार ने जबरदस्ती उसकी शादी प्रदीप से करा दी और यह भी कि प्रदीप उसके साथ दुर्व्यवहार करता था, इसलिए वह वापस नहीं लौटना चाहती। प्रदीप जया को लेकर पुलिस स्टेशन पहुंचता है। वह उसे पुलिस के सामने थप्पड़ मारता है और उसकी मां से पूरा दहेज वसूलने की धमकी देता है। मनोहर का कहना है कि उसकी हरकतें अपराध हैं और चूंकि जया वयस्क है, इसलिए उसे किसी के साथ जाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। उसने प्रदीप को चेतावनी देते हुए जया को मुक्त कर दिया कि अगर उसने कभी भी जया पर हाथ उठाया तो वह उसे घरेलू हिंसा और अपनी पिछली पत्नी को जलाकर मारने के आरोप में गिरफ्तार कर लेगा।
जया ने दीपक की भाभी पूनम से फूल का एक स्केच बनाने के लिए कहा था और उसके पोस्टर बनाकर सार्वजनिक स्थानों पर चिपका दिया था, जिसमें यह उल्लेख किया गया था कि वह खो गई है। साथ ही यदि वह मिलती है तो संपर्क विवरण भी दिया जाए। इसकी मदद से फूल अंततः अपना रास्ता ढूँढने और दीपक के साथ फिर से जुड़ने में सक्षम हो जाती है, जबकि जया अपनी शिक्षा हासिल करने के लिए देहरादून चली जाती है।